गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं संदीप शर्मा अपने YouTube channel Vijay Lakshmi academy में आपका स्वागत करता हूं, जिसका प्राइम फोकस है pure teaching nothing else. Students, आज हम जो स्पेशल मैं आपके लिए जो वीडियो लेके आया हूं, ये स्पेशली अगर हम किसी देश को अगर बहुत अच्छा उसका आउटपुट मान रहे हैं तो हम जीडीपी से ही सोचते हैं कि जिस देश का जीडीपी बहुत अच्छा होगा, जिसको कहते हैं ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, वो देश उतना ही अच्छा शक्तिशाली होगा और धन धान्य से पूर्ण होगा। लेकिन अगर हम आज हम आपकी बात करें, एक ऐसा देश है उसने एक अपना नया ही इंडेक्स बनाया हुआ है, उसका नाम है Gross National Happiness. और ये कौन सा देश है जो खुशी को ज़्यादा तवज्जो देता है पैसे से ज़्यादा, हम इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। लेकिन सबसे पहले आप अपने चैनल यानी Vijay Lakshmi academy YouTube channel को आप क्या करिए, सबसे पहले बेटा आप क्या करिए, सबसे पहले अगर आपने अभी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ इसको क्या करिए, सब्सक्राइब करिए। और जैसे ही आप Sundeep Sir's Vijay Lakshmi Academy को सब्सक्राइब करेंगे, आपके पास तीन आइकन्स आएंगे, तीन आइकन बेल आइकन आएंगे। आपको सिलेक्ट ऑल को करना है। सिलेक्ट ऑल पे जैसे ही आप इसको सिलेक्ट करेंगे, जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है आपके पास मेरे द्वारा आपके पास पहुंचते रहेंगे, जो लेटेस्ट वीडियो है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें स्टूडेंट्स, तो अगर एक देश है जिसका नाम है भूटान, दक्षिण पूर्व एशिया में भूटान एक बहुत एक छोटा बहुत छोटा देश है, लेकिन इसकी ख्याति इस कारण है कि यह बहुत खुशनुमा देश है। Gross National Happiness का मंत्र भी दुनिया को यहीं से मिला है, Gross National Happiness का। अगर हम देखें तो अगर तक अभी तक हमने आपको, मैंने भी आपको जो पढ़ाया है बेटा, तो मैंने आपको बताया होगा कि मैंने आपसे जब बात की होगी तो मैंने आपको ये बताया होगा कि अभी तक जीडीपी ही, ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट ही एक ऐसी चीज़ होती है जिससे किसी देश की क्षमता को मापा जाता है। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि भूटान है जो, वो Gross National Happiness इंडेक्स को ज़्यादा क्या देता है, तवज्जो देता है। चलिए आइए समझते हैं ये है क्या और इससे क्या क्या होता है। लेकिन सबसे पहले भूटान की भौगोलिक स्थिति को आप देख लीजिए। ये फ्लैग रहा आपका, वो एम्बलम रहा भूटान का, और इसकी जो राजधानी है भूटान की वो थिम्पू है। और अगर हम बात करें यहाँ पे कौन कौन से जो रिलीजन है वो फॉलो होते हैं, तो लगभग 77 से 80 परसेंट यहाँ पे बुद्धिज़्म और उसके बाद अगर जो है हिंदुज़्म का क्या होता है फॉलो होते हैं। यहाँ पे अगर देखा जाए तो अभी जो यहाँ के जो राजा हैं उनका नाम है जिग्मे खे, खेसर वांगचुक। और फिर उसके बाद ये काफ़ी यंग हैं, ये देखिए ये रहे राजा। फिर उसके बाद प्राइम मिनिस्टर हैं ये, इस यहाँ के क्या हैं, लोटे शेयरिंग है यहाँ के प्राइम मिनिस्टर। और यहाँ के अगर पार्लियामेंट को दो नाम दिया गया है, अपर हाउस को नेशनल काउंसिल काउंसिल कहा जाता है और लोअर हाउस को नेशनल असेंबली कहा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
सबसे पहले वो मान वो मानकता देखते हैं कि भूटान किस आधार पे अपने को Gross National Happiness की सूची बनाता है। तो सबसे पहले अगर देखते हैं जो भूटान की जो स्टूडेंट्स भौगोलिक स्थिति है, भूटान हिमालय में के पास ही स्थित है और यह देश का लगभग 60 प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जहाँ पर किसी तरह का निर्माण नहीं है। हम भूटान की बात कर रहे हैं। ऐसी जगह पर लोग छुट्टियाँ बिताना ज़्यादा पसंद करते हैं, क्यों? हिल स्टेशन है, वहाँ पे वन ज़्यादा है, इसलिए वहाँ पे लोग ज़्यादा जाना चाहते हैं। यहाँ रहना अधिक शांतिपूर्ण और प्रकृति से मिलजुल कर रहना है। यहाँ शहरों को कंक्रीट के जंगलों में बदलने की होड़ नहीं है। जैसे कि अगर आप देखें कोई भी देश होता है तो वो ज़्यादा डेवलपमेंट पे ध्यान देता है, कंक्रीट के यानी बहुत बड़े बड़े मकान और सारे बनाना स्टार्ट करता है। लेकिन भूटान की अगर बात करें, वो प्रकृति की जो सुंदरता है उसको ज़्यादा वो बढ़ाना चाहता है। सन उन्नीस के उन्नीस सौ अस्सी के बाद यहाँ जीने की उम्र जो है, लोगों की जीने की उम्र 20 साल बढ़ी है और इसकी जो प्रति व्यक्ति आई है, आय है वो लगभग 450 गुना बढ़ी है लोगों की। चलिए आगे बढ़ते हैं। यानी भूटान की जो भौगोलिक स्थिति है वो भी जो इसका Gross Happiness इंडेक्स है उसमें बहुत ज़्यादा योगदान देता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये देखिए इसका वातावरण। आध्यात्मिक खुशी, जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था स्टूडेंट्स, भूटान के अधिकतर लोग किस पे, बुद्धिज्म पे यानी बौद्ध धर्म पे ज़्यादा डिवोटेड हैं। दुनिया के बहुत से ऐसे देशों में भौतिक वस्तुओं को ही खुशी का पैमाना माना जाता है। जैसे अगर हम भारत की बात करें, विदेशों, अमेरिका की बात करें, तो ऐसे समय पे भी, लॉकडाउन के समय पे भी वहाँ की अर्थव्यवस्था को डोनाल्ड ट्रंप खोलने की बात कर रहे हैं। भारत में भी यही बातें हो रही हैं, लेकिन भूटान इन सब चीज़ों से अलग है। भूटान में लोग भौतिकता के साथ साथ अपनी आध्यात्मिक उपलब्धि का भी ख्याल रखते हैं। वह इस बात की परवाह कम ही करते हैं कि उनके पास कितने भौतिक संसाधन हैं। जैसे कि अगर हमारे पास कितनी फ़ोन है, कितने लैपटॉप्स हैं, कितने मकान हैं, ये हम लोग ज़्यादा तवज्जो देते हैं, लेकिन भूटान में ऐसा नहीं है। वो खुशी को ज़्यादा महत्व देते हैं कि वो कितने इंटरनल खुश हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। टीवी व इंटरनेट से बेफिक्र होते हैं। जी हाँ, टीवी, जैसे हमारे यहाँ हम सारा दिन टीवी देखते हैं, लोग किस तरह से ज़्यादा से ज़्यादा कमाई कर रहे हैं, वे किस तरह मज़े का जीवन जी रहे हैं, हम ये देखने देखते हैं, और जिससे हमारे भीतर अगर हम वो नहीं चीज़ पा पाते तो ईर्ष्या और गुस्सा पनपता है। और इंटरनेट भी वही काम करता है ऐसा, लेकिन भूटान में ऐसा नहीं है। भूटान में ऐसी चीज़ों की लोग परवाह नहीं करते हैं और वो ज़्यादा टीवी और इंटरनेट की परवाह नहीं करते, एकदम बेफिक्र रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ के हम देखते हैं स्टूडेंट्स कि बुद्ध शिक्षा का प्रभाव वहाँ पे बुद्ध बुद्धिज़्म ज़्यादा है। जैसे मैंने आपको बताया था लगभग 80 परसेंट, सेवेंटी सेवन से 80 परसेंट लोग बुद्ध जीवन शैली को अपनाते हैं। तो बुद्ध धर्म दुनिया का सबसे शांत और खुशी देने वाला धर्म है। इस धर्म को मानने वाले कर्म पर विश्वास करते हैं और कहा भी जाता है कर्म क्या होता है, प्रधान होता है। बौद्ध धर्म का मानना है कि जो लोग अच्छी ज़िंदगी जीते हैं वो ज्ञान प्राप्त करने के करीब रहते हैं, वह उसका पुनः वहाँ उसका पुनर्जन्म होता है तो वो अच्छे जीव के रूप में काम लेते हैं। और यह विचार उसे अच्छे काम करने के लिए प्रेरित करता है, एक दूसरे से मिलकर रहने की सीख देता है। जब लोग एक दूसरे को धोखा नहीं देते तो उनकी ज़िंदगी यूं ही खुशनुमा हो जाती है। चलिए आगे बढ़ते हैं, यानी बौद्ध धर्म का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ा है। Gross National Happiness का जो विचार आया था वो वहाँ के चौथे जो नरेश थे, ग्रॉस कहाँ के, भूटान के, उनका नाम था नरेश थे जिग्मे सिंगचे वांगचुक ने दिया था। जब 1970 के दशक में वो ए, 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 क्या कहते हैं, भारत से ही वो लौट रहे थे एक जगह पे, तब एक पत्रकार ने उनसे पूछा कि हिमालय में बसे भूटान की इकॉनमी के बारे में पूछा था, और वांगचुक ने जवाब दिया था कि हम भूटान में हम ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट के बारे में नहीं सोचते, बल्कि हम Gross National Happiness का ख्याल रखते हैं। तीन दशकों बाद भी यही फिलॉसफी वहाँ पे क्या है, बनी हुई है। चलिए, यहाँ पर तीन क्या चार दशकों बाद आज भी बनी हुई है। यहाँ हैप्पीनेस इंडेक्स को चार आधार पर मापा जाता है। पहला बताया सांस्कृतिक मूल्यों का संरक्षण, जैसा कि मैंने बताया बौद्ध धर्म ज़्यादा वहाँ पे है। पर्यावरण का संरक्षण, वहाँ के लोग पर्यावरण का संरक्षण करते हैं, जैसे मैंने पहले भी बताया वीडियो में। 60 परसेंट से ज़्यादा एरिया किससे कवर है, 60 परसेंट से ज़्यादा एरिया वहाँ पे आ, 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 क्या कहते हैं जंगलों से है। सतत विकास आ, हो रहा है कहाँ का, भूटान का, और बेहतर प्रशासन, बहुत ज़्यादा वहाँ पे प्रशासन भी बहुत अच्छा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, भूटान का लगभग 50 परसेंट हिस्सा नेशनल पार्क है। भूटान के नागरिकों के लिए पर्यावरण बहुत ही ज़्यादा मायने रखता है। इसका इतना अधिक कि देश का आधे से अधिक हिस्सा नेशनल पार्क में तब्दील है। जा, जानवर और पर्यावरण की रक्षा शक्ति और जिम्मेदारी के साथ की जाती है। देश का लगभग 60 प्रतिशत हिस्सा ऐसा है जहां कभी वन नहीं काटे जाते हैं। ये गौरतलब बात है स्टूडेंट्स, आप ये देखिए, एक ऐसा हिस्सा है 60 परसेंट जहां पे कभी कटाई होती ही नहीं है। अपनी धरती और पर्यावरण की देखभाल लोगों को खुश रखती है। प्रकृति की निकटता और उसके संरक्षण भी भूटान निवासियों की खुशी की सबसे बड़ी वजह है। चलिए आगे बढ़ते हैं। खुशी को आंकना, जब भी सरकार लोगों की ज़िंदगी में महत्वपूर्ण बदलाव करती है तो लोग को यह भरोसा होता है कि सरकार उसकी खुशी का ख्याल रखती है। भूटान में सरकार Gross National Happiness आंकती है, याद रखिएगा जीडीपी को नहीं तवज्जो दी जाती, Gross National Happiness आंकती है। यहाँ की सरकार अपने नागरिकों की खुशी का ख्याल रखने में परफेक्ट तो नहीं, लेकिन उसके जो प्रयास हैं वो बहुत सराहनीय प्रयास हैं। परफेक्ट देखिए कोई नहीं होता है, लेकिन भूटान की सरकार क्या करती है, प्रयास बहुत अच्छे से करती है। यहाँ स्वा यहाँ शिक्षा और स्वास्थ्य दोनों ही निःशुल्क हैं। Gross National Happiness कमीशन है जो सरकार के निर्णयों की समीक्षा करता है, यानी एक कमीशन बना हुआ है, वो जनता के हित में वो जनता के हित में काम करता है। कहते हैं कि कभी राजा ने किसी गांव में स्पा प्रोजेक्ट के समर्थन को समर्थन दिया था, लेकिन गांव वालों के विरोध के कब, के बाद कमीशन ने उस पर क्या लगा दी थी, रोक लगा दी थी। चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
फुर्सत के पर्याप्त लम्हे। नेशनल सर्वे के अनुसार भूटान के दो तिहाई लोग हर समय कम से कम आठ घंटे आठ घंटे की क्या लेते हैं, नींद लेते हैं। बहुत अच्छा है, आठ घंटे की नींद लेते हैं। बाकी कई देशों से उनके स्वास्थ्य ज़्यादा बेहतर हैं और ख़ासकर उद्योग आधारित विकसित देशों के मुकाबले अच्छी नींद का असर खुशी, प्रोडक्टिविटी और संपूर्ण स्वास्थ्य पर होता है। यहाँ अच्छी नींद रहन सहन का हिस्सा है, लोग पर्याप्त आराम करते हैं। अमेरिका और अन्य देशों से आने वाले लोग यहाँ आकर पाते हैं कि ज़िंदगी में फुर्सत का क्या महत्व है और कितना ज़रूरी है। यानी ये दिल से भूटान निवासी क्या करते हैं, जीते हैं। और ये सारी जो स्केल्स हैं ये उनके Gross National Happiness में सारी चीज़ें क्या करती हैं, ऐड होती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर अगर हम बात करते हैं स्टूडेंट, प्रदूषण पे काबू है, पर्यावरण की चिंता करने का यह फ़ायदा इस देश के नागरिकों को रूप में मिला है कि वो प्रदूषण रहित माहौल में रहते हैं। हालांकि यहाँ भी ऑटोमोबाइल्स हैं जो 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 धुआं छोड़ते हैं, लेकिन प्रकृति में कचरा उगलने वाली फैक्ट्री और उद्योगों की संख्या नहीं के बराबर है। इसी वजह से हवा, पानी और धरती भूटान की बहुत स्वच्छ है। यह एक भूटान एक ऐसा देश है जिसने कभी इस बात की चिंता नहीं की कि तरक्की की दौड़ में वो दूसरों से पीछे है। लोग संतुष्ट हैं और इसी कारण से वे खुश भी हैं। यहाँ खुशी सबसे ऊपर है। तो स्टूडेंट्स, आपने देखा कि भूटान जो स्पेशली जीडीपी पे ना जाके Gross National Happiness पे काम करता है, वहाँ के लोग कितने खुश हैं, जिनसे उनकी जो जीवन आकांक्षा है वो ज़्यादा बढ़ी है और साथ साथ वहाँ की प्रति व्यक्ति आय भी बढ़ी है। इसी तरह का कुछ और भी देशों को अपनाना चाहिए। इसी इसी बातों से कहता हुआ कहते हुए मैं इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। अगले फिर किसी अच्छे टॉपिक के साथ आपके साथ वीडियो पे मिलूंगा। लॉकडाउन का पालन करिए। Good luck.